जादुई फूल गोभी। चारों ओर बड़ी बड़ी वादियों के बीच एक छोटा सा लकड़ी का घर बना था, जहाँ मंगल अपनी पत्नी चांदनी और अपनी पंद्रह साल की बेटी मीना और नौ साल के बेटे कृष्णा के साथ रहता था। इनके अलावा चारों ओर हरी भरी वादियाँ और मंगल की कुछ गाय भैंस भी थी, जो सारा दिन उन पहाड़ों से ही घास खाती और शाम को अपने आप अपने ठिकाने पर घर आ जाती। मंगल वहीं कुछ खेती भी किया करता था। पापा, आप बोल रहे थे वो सामने हमारा गाँव है, हम वहाँ क्यों नहीं जाते? देखो वहाँ कितने सारे घर भी दिख रहे हैं, वहाँ खेलने के लिए बहुत बच्चे भी होंगे। हम वहाँ कब जाएँगे पापा?
हम जल्द ही अपने गाँव जाएँगे बेटा।
ऐसा बोलकर मंगल वहाँ से चला जाता है और अपना काम करने लगता है। एक दिन शाम का समय था और आसमान में चारों ओर बादल छाए हुए थे और इधर मंगल अपनी गोभी के खेत को देख रहा था।
बादल तो हो गए, अब बस हल्की सी बारिश हो जाए। गोभी की फ़सल भी बहुत अच्छी तैयार हुई है इस बार, और इस बार तो मैं चाचा का सारा कर्जा भी उतार दूँगा, और अगर गोभी का दाम सही रहा तो बेटी की शादी के लिए भी कुछ पैसे जमा कर लूँगा।
ऐसे मंगल अपने खेतों को देखकर खुद से ही बातें कर रहा था, तभी तेज हवाएँ चलना शुरू हो जाती है। मंगल अपने घर आ जाता है। आ गए आप, मैंने ना खाना बना दिया है, बच्चों को भी बुला लो, फिर साथ में खाना खाते हैं। मंगल अपने दोनों बच्चों को बुलाता है और सब मिलकर खाना खाते हैं। तभी बहुत तेज बारिश होने लगती है और देखते ही देखते मौसम और भी ज़्यादा खराब हो जाता है। बहुत तेज ओले पड़ने लगते हैं। अरे दीदी देखो, बाहर ओले पड़ रहे हैं, चलो ना उठाकर खाते हैं। कृष्णा दरवाजे में खड़ा होकर ज़मीन पर पड़े कुछ ओले उठाता है और उन्हें खा लेता है। अरे कृष्णा, इसे क्यों खा रहे हो? चलो इधर आओ, नहीं तो बीमार हो जाओगे। मीना बेटा, जा कृष्णा को अंदर लेकर जा और सुला दे। इधर मंगल बहुत परेशान हो जाता है और अपने दरवाजे पर खड़ा होकर वो आसमान की तरफ़ देख रहा था। क्या हुआ जी, आप बहुत परेशान लग रहे हो।
इतने तेज ओले पड़ रहे हैं, गोभी की सारी फ़सल खराब हो जाएगी। कुछ समझ नहीं आ रहा, भगवान क्या चाहता है। गाँव में जब भैया ने धोखे से सारी ज़मीन अपने नाम कर ली, तब मैंने सोचा था इन सब धोखेबाजों से बहुत दूर चला जाऊँगा और मेहनत करके अपने परिवार को पालूँगा। और मैं तुम सबको लेकर यहाँ आ गया। लेकिन यहाँ देखो, अब भगवान भी मेरे साथ क्या खेल खेल रहे हैं।
अब भगवान की मर्ज़ी के आगे हम क्या कर सकते हैं जी? आप चिंता मत करो, चलो अभी सो जाओ। और सब लोग सो जाते हैं, लेकिन मंगल का ध्यान आसमान में गरज रही बिजली और तेज़ी से पड़ रहे ओले और बारिश पर था। उसे पूरी रात नींद नहीं आती। कल क्या होगा, इसी उधेड़ बुन में उसकी सारी रात निकल जाती है। सुबह जब मंगल की आँख खुलती है तो वो जल्दी से उठता है और अपने खेतों में जाता है और दूर से अपने खेतों को देखता है। तो पूरा खेत ओले से ढका था और सारे गोभी के डंठल टूटे हुए थे। मंगल वहीं खेत में बैठ जाता है और रोने लगता है।
<laughs> हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरी पूरी फ़सल बर्बाद हो गई। अब मैं अपने बच्चों का पेट कैसे भरूँगा?
मंगल की आँखों से आँसू बह रहे थे और कुछ आँसू गोभी के फूल पर गिरते हैं। तभी आसमान से सूरज की किरणें खेत में पड़ती है और पूरा खेत सोने की तरह चमकने लगता है।
अरे, ये क्या? मेरा खेत इतना चमक क्यों रहा है?
मंगल जैसे ही पास पड़े टूटे हुए गोभी के डंठलों को देखता है तो वो हैरान रह जाता है। मंगल गोभी को हाथ लगाता है। मंगल जल्दी से आसपास पड़े बाकी गोभियों के डंठलों को देखता है।
अरे, ये क्या? ये सब तो सोने की गोभी है। मेरे खेत में सोना? हे भगवान, मुझे तो विश्वास ही नहीं हो रहा। मेरे खेत में इतना सारा सोना।
मंगल इतना खुश होता है कि खुशी से झूमने लगता है और वो भागता हुआ अपने घर जाता है, जहाँ बच्चे आँगन में खेल रहे थे।
मीना, कृष्णा, बेटा तुम्हारी माँ कहाँ है?
तभी घर के अंदर से चांदनी भी बाहर आती है। क्या हुआ जी? यही तो हूँ मैं।
जल्दी चलो, सब मेरे साथ। वो मैं तुम्हें कुछ दिखाना चाहता हूँ खेत में। अरे जल्दी चलो ना।
पापा, क्या है खेत में? कोई जानवर है क्या? या बहुत सारे मोर आए हैं? मंगल तेज़ी से खेतों की तरफ़ बढ़ रहा था। अरे कुछ बताओ तो सही, आखिर क्या है? खेत में कब से भागे जा रहे हो? जरा धीरे तो चलो। <laughs> लगता है वहाँ से गाँव के लोग दिख रहे हैं, तभी हमें दिखाने जा रहे हैं पिताजी। कुछ ही देर में सब अपने गोभी के खेत में पहुँचते हैं और वो देखते हैं कि पूरा खेत गोभी के डंठलों से भरा पड़ा था और वो सोने की तरह चमक रहा था। अरे, ये गोभी कैसे चमक रही है? मीना एक गोभी को हाथ लगाती है। अरे, ये कैसी गोभी है देखो। हाँ जी, ये क्या है? ये सोने जैसा लग रहा है। तभी मंगल हंसने लगता है।
<laughs> यही दिखाने तो मैं तुम्हें यहाँ लाया हूँ। हमारे खेत के सारे गोभी सोने के हैं। अब सब ठीक हो जाएगा चांदनी।
और सभी लोग बहुत खुश होते हैं। मंगल अपने परिवार के साथ कुछ गोभी उठाता है और उन्हें घर ले जाता है।
अब ये सोने की गोभियाँ मुझे थोड़ी थोड़ी ले जाकर बाज़ार में बेचनी होंगी।
अगले दिन मंगल सुबह सुबह कुछ गोभी के डंठल लेकर बाज़ार जाता है। मंगल एक बड़ी सी सुनार की दुकान पर जाता है और सोने की गोभी के डंठल उसे देता है। सुनार उसके बदले मंगल को अच्छे पैसे देता है, जो मंगल की उम्मीद से भी बहुत ज़्यादा थे। मंगल खुशी खुशी अपने घर आता है और सारे पैसे अपनी पत्नी को देता है। इतने सारे पैसे?
अब हम बहुत अमीर हो गए हैं। देखो, भगवान ने हमारी सोच से भी ज़्यादा बढ़कर हमें पैसे दिए हैं।
अब मंगल अपने गाँव जाकर सारा कर्जा उतार देता है और गाँव में अपने लिए बहुत सारी ज़मीन भी खरीदता है और वो अपने लिए बड़ा सा घर भी बनाता है। अब मंगल अपनी पत्नी और बच्चों के साथ वही रहता है और लोगों की मदद भी किया करता था। अरे, वो अपना मंगल है ना? अरे, वो अपने गाँव लौट आया है। अब तो बहुत अमीर हो गया है, सब जानते हैं। आठ साल से उसके भाई कमल ने उसके साथ बेईमानी की थी। अब देखो, भगवान ने उसे इतना अमीर बना दिया है कि उसने गाँव में सबसे ज़्यादा ज़मीन खरीद ली है। बिल्कुल सही कह रहे हो भाई, भगवान सब देखता है। गोपाल और सुषमा गरीब किसान थे। उनकी एक बेटी थी पूजा, जो गाँव के स्कूल में आठवीं कक्षा में पढ़ती थी।
गोपाल के खेतों में चावल की फ़सल होती थी। गोपाल और सुषमा अपने खेतों में खूब मेहनत करते, लेकिन उसके गाँव का ठेकेदार बहुत ही लालची था। वो किसानों से कौड़ी के दाम में चावल खरीदता था। एक दिन, अरे गोपाल, तेरे चावल तो बहुत ही साधारण है। तू भी दूसरे किसानों की तरह बासमती या अन्य बढ़िया किस्म के चावल उगाया कर।
आप तो जानते ही हैं ठेकेदार जी, दूसरे चावल को उगाने के लिए महँगे बीज और महँगी खाद भी लगती है। जो पैसे मिलते हैं उससे या तो मैं अपना घर चलाऊं या महँगी खाद खरीदूं।
चल ठीक है, तेरे इस चावल का दाम तो बस दस रुपए किलो ही होगा।
ठीक है ठेकेदार जी, जो भी बन पड़ता है दे दीजिए।
ठेकेदार के आदमियों ने गोपाल के सारे चावल की बोरियों को तोला। अरे ये तो चालीस क्विंटल है मालिक। चालीस क्विंटल मतलब चार हज़ार किलो तो दस रुपए के हिसाब से तुम्हारे हुए चालीस हज़ार रुपए। हम्म ये लो चालीस हज़ार रुपए। ये चालीस हज़ार रुपए गोपाल का साल भर का खर्चा था और इसी कमाई से उसे साल भर अपना घर चलाना था। गोपाल चावल की खेती में से कुछ अनाज घर पर ही रख लेता था, जिससे उसे पूरे साल अनाज खरीदना नहीं पड़ता था। गोपाल पैसे लेकर अपने घर जाता है।
ये लो सुषमा, इन पैसों से दाल की एक बोरी ले आओ और इस बार हमें बस चालीस हज़ार रुपए ही मिले हैं और हाँ कुछ और राशन भी ले आना।
तो क्या इस बार भी हम घर की मरम्मत नहीं करा पाएँगे?
क्या करें, अगर मरम्मत नहीं करवाएँगे तो बरसात में फिर वही दिक्कत होगी।
जी, इस बार बाकी खर्चा कम कर लेंगे, लेकिन छत की मरम्मत करवा ही लेते हैं।
हम्म ठीक है, मैं आज ही बात करता हूँ।
गोपाल ने अपनी छत का काम करवाना शुरू किया। अरे गोपाल भाई, मुझे नहीं लगता कि दस हज़ार में घर का काम हो पाएगा।
तो कितना खर्चा होगा?
कम से कम पंद्रह हज़ार तो लग ही जाएँगे, तब जाकर बरसात से पूरा घर सुरक्षित हो पाएगा। छत की मरम्मत और घर की भरनी करनी है, इन सब में कम से कम तो पंद्रह हज़ार लग ही जाएगा।
ठीक है, आप काम शुरू कीजिए।
गोपाल ने कॉन्ट्रैक्टर को पंद्रह हज़ार रुपए दिए और घर का काम शुरू हो गया। और कुछ ही दिनों में गोपाल और सुषमा के घर की मरम्मत हो गई।
घर तो ठीक हो गया, लेकिन अब साल भर के लिए सिर्फ़ पच्चीस हज़ार ही है।
आप चिंता मत कीजिए, हम थोड़ा सस्ता राशन खरीद लेंगे और हरी सब्ज़ियाँ नहीं खरीदेंगे और किसी भी तरह अपना गुजारा कर लेंगे।
हाँ पापा, अब तो कम से कम इस बरसात में हमारे घर में बारिश से कोई तकलीफ़ नहीं होगी।
हाँ बेटा, ये तो है, नहीं तो हर साल बरसात में घर में पानी आ जाता था।
अब सुषमा ने भी घर के राशन में बदलाव किया और उसने महँगे सामान की जगह सस्ती चीज़ें ली। अब वो लोग हफ़्ते में एक बार ही ताज़ी सब्ज़ी लाते और बाकी दिन वो दाल चावल ही खाते थे।
सुषमा, कल तो तुम बाज़ार से ब्रोकली ले आना, पूजा को भी वो बहुत पसंद है।
हाँ माँ, बहुत समय से हमने वो हरी गोभी नहीं खाई, अब वो लेकर आना। ब्रोकली तो बहुत महँगी है, इस समय पैसे की तंगी चल रही है। मैं सोच रही हूँ फूल गोभी लाती हूँ।
अच्छा, तुम देख लेना।
पैसे बचाने के लिए सुषमा सस्ती सब्ज़ी लाकर बनाती थी और गोपाल और पूजा बिना कुछ बोले सब कुछ खा लेते थे। वो जानते थे कि उनकी आर्थिक परिस्थिति खराब चल रही है। इस बार गोपाल फिर से फ़सल बोता है और खेतों में खूब मेहनत करता है। एक दिन पूजा स्कूल जाते समय, माँ, आज साथ वाले गाँव में मेला लगा है। मेरी सब सहेलियाँ स्कूल के बाद वहाँ मेला देखने जा रही है। मैं भी उनके साथ चली जाऊँ क्या? हम सब साथ में ही मेला देखकर घर लौट आएँगे। बेटा, तू जानती है ना कि कितनी तंगी चल रही है। तुम्हें मेला दिखाने के लिए मेरे पास पैसे नहीं है बेटा। माँ, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मैं बस मेला घूम लूँगी।
जाने दो ना बच्ची को, वैसे भी हम कहाँ उसे कहीं घुमाने ले जाते हैं।
गोपाल ने अपनी जेब से सत्तर रुपए निकाले।
ये ले बेटा, तू अपनी सहेलियों के साथ मेला देखने चली जाना और ये पैसे का कुछ अपने लिए खा लेना, ठीक है?
ठीक है पापा जी। पूजा खुशी खुशी मेला देखने चली गई। आप तो जानते हैं कि पैसे की कमी चल रही है, तो पूजा को पैसे क्यों दिए आपने?
हम कैसे माँ बाप हैं, अपनी बेटी को कुछ भी नहीं दिलवा सकते। कम से कम वो मेले में घूम तो लेगी, इसलिए मैंने उसे वो पैसे दिए।
हमारी पूजा बहुत समझदार है, अगर आप उसे पैसे नहीं भी देते ना तो वो कुछ नहीं बोलती।
पर वो बच्ची है ना, उसका भी तो मन करता होगा।
पूजा स्कूल के बाद अपनी सहेलियों के साथ मेला देखने चली जाती है।
चलो सब आइसक्रीम खाते हैं। तुम सब खाओ, मुझे नहीं खानी। अरे ये तो बहुत कंजूस है। आइसक्रीम तो कितनी स्वादिष्ट होती है, वो भी नहीं खा रही। इसको रहने दो, हम सब खा लेते हैं।
पूजा का भी बहुत मन था कि वो भी आइसक्रीम खाए, पर वो जानती थी कि उसके पास पैसे कम हैं और वो उन्हें खर्च नहीं करना चाहती थी।
मैं इन पैसों से घर के लिए कुछ खरीद लूँगी, फिर हम सब लोग घर में मिलकर खाएँगे।
इधर पूजा की सभी सहेलियाँ आइसक्रीम खाती हैं, झूले झूलती हैं, लेकिन पूजा बस मेले में घूम रही थी। उसने अभी तक कुछ भी नहीं खाया था और ना ही अपने लिए कुछ लिया था। वहीं पूजा का ध्यान एक ठेली पर गया जहाँ ब्रोकली पड़ी थी।
अरे हरी गोभी, उस दिन पापा का भी हरी गोभी खाने का बहुत मन था। ऐसा करती हूँ, इसे ही ले जाती हूँ, फिर हम सब लोग मिलकर खाएँगे।
पूजा ठेली के पास जाती है।
अंकल जी, मुझे हरी गोभी चाहिए, लेकिन मेरे पास सिर्फ़ सत्तर रुपए है। इतने में आ जाएगी क्या?
हाँ हाँ बेटी, एक फूल तो आ ही जाएगा। पूजा एक हरी गोभी का फूल लेकर अपने घर आ जाती है।
माँ देखो, मैं ये मेले से हरी गोभी का फूल लेकर आई हूँ। तुम इसे बना दो, फिर हम सब लोग मिलकर इसको खाएँगे।
बेटा, लेकिन वो पैसे तो तुम्हें मैंने मेला देखने के लिए दिए थे ना?
पिताजी, मेरा वहाँ कुछ खाने का मन नहीं किया, इसलिए मैं ये लेकर आ गई।
तुम दोनों बैठो, मैं अभी इसकी सब्ज़ी बनाती हूँ, फिर हम सब मिलकर खाएँगे। सुषमा देखती है कि ब्रोकली का सिर्फ़ एक ही फूल है। एक फूल और होता तो अच्छा था, दोनों पेट भर के खा लेते। तभी वहाँ ब्रोकली का एक और फूल आ जाता है। अरे, ये क्या? अजी सुनते हो? पूजा, जल्दी अंदर आओ। पूजा और गोपाल अंदर आते हैं।
अरे माँ, मैं तो हरी गोभी का एक ही फूल लाई थी, तो ये दूसरा फूल कहाँ से आया?
काश हमारे पास दस ब्रोकली और होती। सुषमा के ऐसे कहते ही वहाँ दस ब्रोकली और आ जाती है।
अरे, ये तो जादुई ब्रोकली है।
अरे वाह, जादुई हरी गोभी।
काश हमारा पूरा घर ब्रोकली से भर जाए।
और उनका घर पूरा ब्रोकली से भर जाता है। अब गोपाल और सुषमा ब्रोकली बेचने का काम करने लगे थे। वो ठेकेदारों को ब्रोकली बेचने लगते हैं। जल्द ही उनकी सारी गरीबी दूर हो गई। पूजा की हरी गोभी ने उनकी किस्मत पूरे तरीके से बदल दी थी। मुन्नी सवेरे उठकर अपनी गाय रानी को चारा डालते हुए उससे बातें कर रही थी और रानी भी चारा खाते हुए आंखें मटकाते हुए उसकी बातें बड़े ध्यान से सुन रही थी, मानो ये सब बातें वो समझ रही हो।
अरे मेरी प्यारी गैया, आज थोड़ा दूध और दे देना, जिससे थोड़े और पैसे आ जाएंगे और मैं मेला देख कर आऊंगी। तुम्हें तो पता ही है आजकल महंगाई कितनी हो गई है। सौ रुपए किलो जलेबी ही है और वहीं झूले की बात करो तो झूले वाला पांच मिनट झूला झुलाने के ही सौ रुपए ले लेते हैं। आज अगर तुम थोड़ा ज्यादा दूध दे दोगी तो मैं आज झूला भी झूल लूंगी और मिठाई भी खा लूंगी। बोलो बोलो मेरी प्यारी गैया रानी, तुम भी तो यही चाहती हो ना?
रानी गाय ने भी आंखें मटकाकर हाँ में सर हिला दिया। मुन्नी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई थी।
सब कहते हैं मैं अनाथ हूँ, लेकिन मैं जानती हूँ जब रानी गैया है मेरे साथ तो कैसे भला मुन्नी अनाथ।
मुन्नी भावुक हो गई और उसकी आंखों में आंसू आ गए। रानी गाय प्यार से मुन्नी को चाटकर उसे लुभाने लगी, जैसे उस पर वो अपनी ममता लुटा रही हो। पशु भी अपना और पराया समझते हैं, उनके अंदर भी प्यार की भावना होती है और ये सब बातें वो समझते हैं। रानी ने आज खूब दूध दिया। मुन्नी ने भी दूध पिया और बाकी का सारा दूध बेच दिया।
मेरी गाय रानी, अब मैं मेला देखने जा रही हूँ, तुम यहाँ बैठो, मैं शाम तक आ जाऊंगी और तुम्हारे लिए भी मिठाई लाऊंगी।
मुन्नी ने मेले में जलेबी खाई और झूला भी झूला और शाम को लौटकर घर आ गई। मुन्नी के घर आते ही रानी उसे पुकारने लगी।
आ रही हूँ मेरी प्यारी गैया रानी, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ।
मुन्नी रानी के गले में घंटी बांधती है।
रानी, आज बहुत दिन के बाद मैंने मिठाई खाई, मेले में बहुत मजा आया।
ऐसे ही मुन्नी और रानी खुशी खुशी रह रहे थे। एक दिन मौसम बहुत खराब हो गया और जोर जोर से बारिश होने लगी।
रानी, ये बारिश रात से हो रही है, कब रुकेगी? अब तो कमरे की छत से भी पानी आ रहा है।
कुछ देर के बाद बारिश और तेज हो गई और तेज हवा ने मुन्नी के घर की कच्ची छत भी तोड़ दी और वो दोनों बेघर हो गए।
अब क्या होगा रानी, हम दोनों कहाँ जाएँगे?
और मुन्नी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मुन्नी की गाय रानी बारिश में वहां से चलने लगी।
रानी, कहाँ जा रही हो? रुको, आगे पानी है।
लेकिन रानी गाय नहीं रुकी। मुन्नी भी रानी की पूंछ पकड़ लेती है और गाय के पीछे पीछे चलने लगती है और चलते चलते गाय मुन्नी को लेकर एक ऊंचाई वाले स्थान पर पहुंच जाती है।
रानी, मैं बहुत थक गई हूँ और मुझे बहुत भूख लगी है।
तभी गाय वहां हरे हरे पत्ते खाने लगती है।
अरे, इतनी बड़ी पत्ता गोभी, मैंने ऐसी पत्ता गोभी कभी नहीं देखी।
मुन्नी देखती है कि वहां बहुत सारी पत्ता गोभी लगी हुई थी।
लगता है आज इसे ही खाना पड़ेगा।
मुन्नी एक पत्ता गोभी तोड़ती है, तभी उसकी जगह एक और पत्ता गोभी उग जाती है। मुन्नी डर जाती है। डरो नहीं मुन्नी,
अरे, क्या तुम बोल सकती हो?
हम सब जादू ही पत्ता गोभी हैं और हम तुम्हारे बारे में सब जानते हैं। जो लोग दिल के अच्छे और सबकी मदद करते हैं, केवल वही हमें देख सकते हैं। तुम हमसे जो मांगना चाहती हो मांग सकती हो मुन्नी।
मुझे और मेरी गाय रानी को बहुत भूख लगी है।
तभी वहां खाने की थाली आती है और रानी के लिए बहुत सारी हरी हरी घास भी आ जाती है। मुन्नी अपना खाना खाती है। तभी सामने बहुत सुंदर सा घर बन जाता है। तुम दोनों इस घर में रह सकते हो। मुन्नी बहुत खुश हो जाती है। उसके और रानी के लिए अब घर भी मिल गया था। उस घर में दोनों की जरूरतों का सारा सामान था। मुन्नी घर के अंदर जाती है।
अरे, इतना बड़ा और सुंदर घर।
मुन्नी वो घर देखकर बहुत खुश हो जाती है। अब मुन्नी वहां बहुत सारी सब्जियां उगाती है और पत्ता गोभी को तोड़कर बाजार में बेचती है और उनकी जगह नई नई पत्ता गोभी उग जाया करती थी।
जिससे वह अब अच्छे पैसे भी कमाने लगी थी। लोगों को मुन्नी की पत्ता गोभी और बाकी की सब्जियां बहुत पसंद आती थी। मुन्नी जैसे ही बाजार जाती, लोग ताजी पत्ता गोभी और सब्जियां देखकर सब खरीद लेते थे।
रानी, यहाँ सब कुछ कितना अच्छा है ना? इस पत्ता गोभी ने हमारी पूरी जिंदगी ही बदल दी।
रानी भी आंखें मटकाती हुई हाँ में जवाब देती है। एक दिन वहां एक शेर के दहाड़ने की आवाज आती है। रानी शेर की आवाज सुनकर इधर-उधर देखने लगती है। शेर को अपनी ओर आता देख रानी उसे भगाने के लिए शेर की तरह दौड़ती है।
अरे रानी, क्या हो गया? ये इतनी जोर जोर से क्यों आवाजें कर रही हो?
मुन्नी देखती है कि एक शेर रानी की तरफ तेजी से आ रहा था और उसे झपटा मारने ही वाला था कि सामने से एक जोरदार डंडा शेर के सर पर लगता है और शेर जमीन पर गिर जाता है और फिर वो उठकर दूसरी तरफ भागता है।
रानी, तुम ठीक हो ना? अब ये शेर यहाँ कभी नहीं आएगा।
तुम्हारे होते हुए हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया पत्ता गोभी।
शुक्रिया क्यों? तुम्हारे यहाँ आने से हम सब बहुत खुश हैं। पहले यहाँ हमसे बात करने वाला कोई नहीं था, लेकिन जब से तुम दोनों यहाँ आई हो, हम सब बहुत खुश हैं।